जय हिंद साथियों, नमस्कार, नमस्ते। आप सभी साथियों का GK CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएं और अपने सभी साथियों में क्लास को शेयर कर दें। सभी लोग जल्दी से क्लास में जुड़ जाएं। बहुत ही शानदार तरीके से आज की इस क्लास की शुरुआत करेंगे हम लोग। और आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे हिंदी का जो आपका सिलेबस है और जो इसका पेपर पैटर्न होता है UP B.ED प्रवेश परीक्षा में, उसको हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। UP B.ED प्रवेश परीक्षा में आपका हिंदी का सिलेबस क्या है और किस प्रकार से आपका पेपर आता है, क्या पेपर पैटर्न होता है, सभी चीज़ों पे हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो सब लोग पहले क्लास को शेयर कर दें और जल्दी से क्लास में जुड़ जाएं। जी जी, सभी लोग क्लास को शेयर कर दें। हाँ, तो हम लोग बात करने वाले हैं UP B.ED प्रवेश परीक्षा में पूछे जाने वाले हिंदी के जो प्रश्न होते हैं उसका सिलेबस क्या होता है। हिंदी आपका जो आता है सामान्य हिंदी, इसका सिलेबस क्या होता है, किस प्रकार से पेपर पैटर्न होते हैं, कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, कितने नंबर का पेपर होता है और कितना समय आपको दिया जाता है, इन सभी बातों पे हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। तो सब लोग जुड़ जाएं और जो भी साथी क्लास में या चैनल पे नए आते हैं, सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। उसके बाद में आपको बेल आइकन को प्रेस करना है तथा ऑल पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि जो भी नया या लेटेस्ट नोटिफिकेशन होगा वो आपको तुरंत मिल जाएगा, या किसी क्लास का जो भी आपको टाइम टेबल होगा, जो भी नोटिफिकेशन होगा वो आपको सबसे पहले मिल जाएगा, ठीक है। क्लास अगर आपको पसंद आती है तो क्लास को लाइक करिए, अपने सभी साथियों में, सभी मित्रों में शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्लास आपको कैसा लगा, या फिर आपको सुझाव देना चाहते हैं चैनल के प्रति, या किसी प्रकार की आपको दिक्कत है, कोई क्लास अगर आपको चाहिए तो ज़रूर आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। और क्लास की pdf फाइल वगैरह आपको लेना है, अगर नोट्स वगैरह लेना है तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जा कर के आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक बार सब लोग शेयर कर दीजिए, उसके बाद हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं। बहुत ही शानदार तरीके से आज की इस क्लास की शुरुआत करेंगे और सभी चीज़ों पे, सभी बिंदुओं पे हम लोग बात करेंगे मित्रों, ठीक है। सभी बिंदुओं पे हम लोग चर्चा करेंगे, क्या सिलेबस होता है, कितने प्रश्न दिए जाते हैं, कितना समय मिलता है आपको, कितना प्रश्न आपके होते हैं, ठीक है, कितने नंबर आपको लाने हैं, इन सभी बातों पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं क्लास की, ठीक है।
तो आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं UP B.ED entrance exam, है ना, जो आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है, प्रवेश परीक्षा, सामान्य हिंदी का सिलेबस क्या है और इसका पेपर पैटर्न क्या है, इस बात पर हम लोग आज की चर्चा करेंगे। आज की इस क्लास की जो मुख्य उद्देश्य है वो यही है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि UP B.ED entrance exam में आपके दो पेपर होते हैं। कितने पेपर होते हैं? दो पेपर होता है। एक आपका होता है प्रथम प्रश्न पत्र, एक आपका होता है द्वितीय प्रश्न पत्र। तो दो पेपर आपके UP B.ED प्रवेश परीक्षा में होता है। इन दो पेपर में भी आपके दो दो भाग होते हैं। बात करें पहले प्रश्न पत्र की तो इसमें आपके दो भाग होता है। भाग ए जो होता है आपका, ये सामान्य ज्ञान का होता है, ये आपका सामान्य ज्ञान का होता है। इसमें आपके फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के, हिस्ट्री के, जियोग्राफी के, इकोनॉमिक्स के और करंट अफेयर्स के, कंप्यूटर के सभी प्रकार के प्रश्न आपके इसमें पूछे जाते हैं। और इसमें प्रश्नों की जो संख्या होती है वो 50 प्रश्न होते हैं। इसके लिए आपको 100 नंबर दिए जाते हैं, यानी 50 प्रश्न आपके 100 नंबर के होते हैं। प्रत्येक प्रश्न आपका 2 नंबर का होता है, ठीक है। उसके बाद में पहले ही पेपर में आपका भाग ब होता है, जो आपका भाषा से संबंधित होता है, और इसमें आपके दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप हिंदी भाषा चुन सकते हैं या फिर आप अंग्रेजी भाषा चुन सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपके सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी का पेपर होता है, जो आपकी इच्छा, जो आप ले सकते हैं, ठीक है। इसमें भी आपके 50 प्रश्न दिए जाते हैं और प्रत्येक प्रश्न जो होता है वो 2 नंबर का होता है, यानी कुल आप बात करें तो कुल प्रश्नों की संख्या 50 और कुल नंबर आपके कितने हो गए, 100 नंबर। तो ये भी आपके 100 नंबर का होता है, ठीक है। और द्वितीय जो प्रश्न पत्र होता है इसमें भी आपके दो भाग होते हैं। भाग ए की बात करें तो इसमें आपकी रीजनिंग आती है और ये आता है 50 प्रश्न, ये भी आपके 100 नंबर का होता है। रीजनिंग से आप लोग भली भांति परिचित हैं, आप लोग जानते हैं सभी वनडे एग्जाम में रीजनिंग आपकी आती है, आप लोग जानते ही होंगे। तो इसके भी आपको 50 प्रश्न दिए जाते हैं और इसका भी आप 100 नंबर का होता है, ठीक है। फिर इसी में आपका भाग ब होता है जो कि विषयवार होता है, जो कि आपके सब्जेक्ट वाइज होते हैं। अगर आप साइंस वर्ग के हैं या आप कला वर्ग के हैं या वाणिज्य वर्ग के हैं, तो जिस वर्ग के आप होते हैं उसी वर्ग से आपका 50 प्रश्न पूछा जाता है, ये भी आपके 100 नंबर का होता है। तो इस प्रकार अगर हम लोग देखें तो UP B.ED प्रवेश परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होते हैं और कुल प्रश्नों की संख्या आपकी 200 होती है, यानी 200 प्रश्न आपको करने होते हैं। और जो कुल मार्क्स की बात करें, यानी पूरे नंबर की बात करें, तो ये आपके 400 नंबर का दो पेपर होता है, ठीक है। तो अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम को पास करना है और आपको बीएड में सरकारी कॉलेज की सीट चाहिए तो आपको 400 नंबर में से कम से कम आप ये मान के चलिए 320 प्लस नंबर लाने होंगे, ये मेरा अनुमान है। बाकी तो जो आपकी मेरिट बनती है उसके हिसाब से होता है, ठीक है। लेकिन पिछले बार अगर हम लोग देखें तो 320, 330 ये गया था कट ऑफ सरकारी स्कूल का जो बीएड कॉलेज होता है उसकी सीट का। तो 300 प्लस या 320 प्लस आप मान के चलिए, इतना अगर आप नंबर लाते हैं तो आपको सरकारी सीट जो है वो पक्की मिल जाएगी, ठीक है। क्योंकि आपको क्या होता है कि एक से हंड्रेड के बीच में आपको आना होता है, तभी आपको सरकारी सीट मिलती है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि पेपर पैटर्न किस प्रकार से होता है, UP B.ED में कितने प्रश्न पत्र पूछे जाते हैं, ठीक है। ये सभी बातों पे हमने चर्चा किया। अब जो हमारे आज की इस क्लास का मुख्य उद्देश्य है, जिस पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं, वो आपका है कि सामान्य हिंदी जो आपकी पूछी जाती है, जिससे प्रश्न बनते हैं पचास प्रश्न, सौ नंबर का आपका आता है, इसका सिलेबस क्या है, ठीक है, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूं कि इन दोनों प्रश्न पत्रों के लिए आपको दो-दो घंटे का समय मिलता है। फिलहाल तो 2021 की बात करें तो इसमें तीन घंटे का समय दिया गया था, तो वो तो बोर्ड के ऊपर है कि क्या समय देता है, लेकिन ये मान के चलिए निश्चित ही आपके दो घंटा का समय होता है प्रत्येक पेपर के लिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं UP B.ED entrance exam में सामान्य हिंदी का सिलेबस क्या होता है। चलिए तो साथियों एक बार जोरदार आप लोग शेयर कर दीजिए, और जो भी साथी नए जुड़ते हैं प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप लोगों का सपोर्ट ही हमारे लिए बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण है। आपका सपोर्ट, आपका लाइक, आपका कमेंट, आपका सब्सक्राइब हमें मोटिवेशन करता है और भी अच्छा करने का। तो प्लीज़ आप लोग जुड़े रहिए हमसे और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ने का प्रयास कीजिए। तो चलिए बात करते हैं UP B.ED सामान्य हिंदी का सिलेबस क्या होता है। तो इसमें आपके कई टॉपिक हैं, मैं आपको केवल टॉपिक वाइज बताऊंगा और उसके बाद आपकी जल्द ही UP B.ED का क्लास भी शुरू हो जाएगा, तो आप उसमें विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें पहला टॉपिक आपका होता है भाषा तथा व्याकरण। भाषा तथा व्याकरण से संबंधित प्रश्न आपके बीएड एग्जाम में पूछे जाते हैं। और उसके बाद आपका होता है वर्ण तथा ध्वनि विचार। वर्ण या ध्वनि विचार कह सकते हैं आप, यानी इसको आप एक और नाम कह सकते हैं वर्णमाला। वर्णमाला से संबंधित आप लोग जानते हैं कितने प्रश्न बनते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। पूरा हिंदी का बेस जो है वह वर्णमाला पे ही निर्धारित है। बात करें उसके बाद शब्द विचार से संबंधित प्रश्न आपके पूछे जाते हैं, इसमें आपके संज्ञा आते हैं। उसके बाद आपका टॉपिक आता है सर्वनाम तथा विशेषण। इसके बाद आपका आता है क्रिया अव्यय तथा क्रिया विशेषण।
संधि से भी आपके दो तीन प्रश्न बन जाते हैं। वहीं लिंग, वचन तथा कारक की बात करें, यहाँ से भी आपके दो प्रश्न बनते हैं। समास, फिर आपका आता है पर्यायवाची शब्द और उसके बाद आपका आता है विपरीतार्थक शब्द यानी विलोम शब्द की बात कर रहा हूँ मैं, विलोम शब्द भी आपके पूछे जाते हैं। तो ये सभी टॉपिक हैं आपके सामान्य हिंदी के और इन्हीं से प्रश्न बनते हैं। आगे बात करें तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये भी आपके पूछा जाता है, यहाँ से भी एक प्रश्न बनता है। श्रुति सम भिन्न अर्थक शब्द यानी शब्द युग जो होता है, यहाँ से भी आपके प्रश्न बनते हैं। और उसके बाद बात करें उपसर्ग और प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय से भी आपके प्रश्न आते हैं। तो मुहावरे आता है और इसका वाक्य प्रयोग भी आपसे पूछ लिया जाता है कभी-कभी। लोकोक्तियाँ या कहावतें, ये भी प्रश्न आपके बनते हैं। और वाक्य रचना से संबंधित प्रश्न आपके आता है। शब्दों में समान अशुद्धियाँ, वाक्यों में समान अशुद्धियाँ, यहाँ से भी प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है। फिर बात करें रस, छंद तथा अलंकार, यहाँ से भी प्रश्न आपके UP B.ED में पूछा जाता है। और फिर आपका आखिरी जो टॉपिक है वो है हिंदी साहित्य रचना और रचनाकार, यानी लेखक, कवि, रचना जो होते हैं, इनसे संबंधित प्रश्न भी आपसे पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो ये सभी टॉपिक हैं साथियों, इन्हीं से आपके UP B.ED में सामान्य हिंदी से प्रश्न बनते हैं। और मैंने आपको बता ही दिया है कि प्रश्नों की संख्या जो है वो पचास होती है, यानी पचास प्रश्न आपके इन्हीं सभी टॉपिक से बनते हैं। ठीक है, और इन पचास प्रश्नों के लिए आपको सौ नंबर निर्धारित है। सौ नंबर में से अगर आप मान के चलिए, या मैं प्रश्नों की संख्या बता देता हूँ, अगर आप पैंतीस प्रश्न कर लेते हैं तो आपका हिंदी में अच्छा स्कोर माना जाता है। ठीक है, तो पैंतीस प्रश्न आप मान के चलिए, वैसे तो करने आपको पचास ही है। ठीक है, पचास का टारगेट बना के चलिए, क्योंकि सरकारी सीट लेनी है। अगर सरकारी सीट लेनी है आपको तो पचास प्रश्नों को करके ही आना है। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में हम लोगों ने UP B.ED सामान्य हिंदी का जो सिलेबस होता है उसको डिस्कस किया, पेपर पैटर्न किस प्रकार से होता है इसको डिस्कस किया, तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। ठीक है, इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट होता है, कोई भी प्रश्न होता है, तो निश्चित तौर पे आप कमेंट करके बताइएगा, हम आपके प्रश्नों को ज़रूर हल करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज की इस क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। और बहुत ही जल्द आप लोगों की हिंदी की क्लास शुरू होने वाला है। ठीक है, तो अपना सपोर्ट बनाए रखिए। चलिए मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।